भारत का पहला high speed expressway that means Mumbai Nagpur expressway अब फाइनली जल्द ही खुलने वाला है मई में। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। दरअसल अब यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी खबर निकल कर आ चुकी है। फर्स्ट फेज का इसका जो सेक्शन है नागपुर से लेके Washim तक, इस सेक्शन को अब जल्दी ओपन कर दिया जाएगा। वैसे ऑलरेडी इनका पहले प्लान था कि नागपुर से शिरडी तक का सेक्शन ये लोग ओपन करेंगे, लेकिन यहाँ पर अब काम अभी भी चालू है। ये जो बीस किलोमीटर का एक्स्ट्रा स्ट्रेच है ये लोग कंप्लीट नहीं कर पाए और दो महीने के भीतर इसे कंप्लीट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, because यहाँ पर काफ़ी सारे टेक्निकल रीजंस निकल कर आ गए। फाइनली एटलीस्ट इसका एक सेक्शन तो ओपन होने वाला है इसी साल मई के महीने में। वैसे आपको बता दें कि ये एक्सप्रेसवे दुनिया के बड़े बड़े एक्सप्रेसवे को टक्कर दे देता है क्वालिटी और फैसिलिटीज़ के मामले में। ये जो सात सौ एक किलोमीटर इतना लंबा एक्सप्रेसवे होगा, मुंबई टू नागपुर की दूरी को अठारह घंटे से सीधा आठ घंटे ले आता है। अब आपको बता दें कि भारत का ये पहला और एकमात्र एक्सप्रेसवे है जहां पर गाड़ियां एक सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकेंगी। पचपन हज़ार करोड़ रुपीस की लागत से इस पूरे प्रोजेक्ट को अंजाम दिया जा रहा है। अब फैसिलिटीज़ और फीचर्स भी इसमें इतने सारे हैं कि आराम से ये यूरोपियन एक्सप्रेसवे यूरोपियन स्टैंडर्ड्स को टक्कर दे देता है। सेफ्टी के लिए यहाँ पर इंटेलिजेंट हाईवे मैनेजमेंट सिस्टम दिया गया है फॉर ट्रैफिक सुपरविजन। इसमें हर पाँच किलोमीटर पे एक टेलीफोन बूथ प्रोवाइड किया जाएगा फॉर एनी इमरजेंसीज। इसके अलावा यहाँ पर तो ऐसी भी सुविधा है कि फाइटर जेट्स भी यहाँ पर लैंड हो सकते हैं। सो क्वालिटी का तो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो। वैसे ये काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर कंक्रीट स्लैब्स का तो यूज़ किया ही जा रहा है जो कि पंद्रह मीटर वाइड है, और इसके अंडर से सब हमारी ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी, फिर गैस पाइपलाइन, इलेक्ट्रिसिटी लाइंस, ये सब एक्सप्रेसवे के पैरेलल में ही रन करेगी। सो यहाँ पर से जितने भी डिस्ट्रिक्ट है सबको काफ़ी तेज़ी से बूस्ट मिलने वाला है। शिरडी अब यहाँ पर काफ़ी बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है, सो इस एक्सप्रेसवे से ये और भी ज़्यादा एक्सेसिबल बन जाएगा। वैसे करेंटली एक और काफ़ी बड़ी अचीवमेंट हुई है यहाँ पर इगतपुरी टनल का, जो कि सात पॉइंट सात आठ किलोमीटर लंबी है, इसे भी फाइनली कंप्लीट कर लिया गया है। अब सस्टेनेबिलिटी के मामले में ये अपने आप में ही एक काफ़ी बड़ी मिसाल होगा, because यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ की जाएगी सब सोलार से ही प्रोड्यूस की जाएगी। ओवरऑल आपको बता दें कि दो सौ पचास मेगावाट की एनर्जी ये पूरा जनरेट करेंगे यहाँ पर जो भी सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे वो। फिर रेन वाटर हार्वेस्टिंग की भी यहाँ पर फैसिलिटी है। सी सी टी वी कैमरा से पूरे एक्सप्रेसवे पर निगरानी रखी जाएगी। यहाँ पर एम है कि जीरो फैटिलिटी एक्सीडेंट्स हमें अचीव करना है। सो ओवरऑल हम डेफिनेटली कह सकते हैं कि इस एक्सप्रेसवे के कंप्लीट हो जाने से हमारी लॉजिस्टिक कॉस्ट तो घटेगी, साथ ही में अब इंटरनेशनल ट्रेड करने में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी, because यहाँ पर भारत का largest container port J N P T port से इसे सीधा सीधा कनेक्ट कर दिया गया है। वैसे इस एक्सप्रेसवे के बारे में आपकी क्या राय है ज़रूर से कमेंट कीजिएगा।